अगुठा मुठी के अंदर दोनों मुठियों को नाभी के दाइबाई इस प्रकार स्थित करें छोटी उली का मुख आगे की ओर स्वास भरते वे शरी को उपर की ओर किचाओ दे और खेंचे और खेंचे और खेंचे स्वास खाली करते वे आगे की और जुके, प्रियास करे आपकी ठोली आशन को चुए, माथा नहीं, नितम एडियों का साथ न चोने, स्वास समान्य करके रुके, सुगर वालों के लिए राम बान आशन, सुगर के लिए ये बहुत ही उत्ताम आशन, इस से एक सुगर का बहुत ही फाइदा मिलता है, आए धीरे धीरे वापिस, मंडूक आशन की दूसरी स्थिति, बाए हाथ का कब बनाए, नाभी पर रखे, दाए हाथ का भी कब बनाए, बाए हाथ पर रखे, स्वास भरते वे शरीर को उपर की और खिचाओ दे, और खैंचे, और खैंचे, और खैंचे, स्वास खाली करते हुए आगे की और जुके प्रियास करें आपकी ठोड़ी आशन को चुए माथा नहीं नितम एडियों का साथ ना छोड़े स्वास समान्य करके रुके आएं धीरे धीरे वापी वजरासन में निस्राइब अगे पत्त वे फड़े प्रेयास प्रियवेश करें रुके रुके झाली का सबस्ति का सुभर्ण